Hello guys, you are watching serial Siyapaa. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। बात करते हैं टीवी सीरियल yehhainchahatein के आज रात के एपिसोड की। तो एपिसोड की शुरुआत में Arjun निशा से कहता है, सच Kashvi को सच बताओ। Aditya Arjun से कहता है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। Kashvi Aditya से कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। Aditya तभी यहाँ पर कहता है कि मैंने तुम्हें फॉलो किया। वो कहता है I can't believe Kashvi कि तुम Arjun पर एक बार फिर से यकीन कर रहे हो। Arjun यहाँ पर शौक हो जाता है अनु को वहाँ देखकर। वो कहता है कि ये निशा नहीं है। तभी Kashvi Aditya से कहती है कि अच्छा वो तुमसे क्यों झूठ बोलेगा। Aditya कहता है क्योंकि अनु एक ज्वेलरी डिज़ाइनर है और मैं उसे सरप्राइज़ देना चाहता था। तभी वो उसे नेकलेस दिखाता है Kashvi को और वो कहता है कि मैंने इसकी वजह से तुम्हें झूठ बोला था। तभी वो कहता है कि Arjun ने सब कुछ ख़राब कर दिया। Kashvi Arjun को चिल्लाती है, वो कहती है कि तुम यहाँ पर प्रूफ करने आए थे ना कि Aditya गलत है, लेकिन Arjun तुम ही गलत निकल गए। तभी वो Aditya से कहती है कि मैंने तुम्हें, हम्म, यहाँ पर शक किया क्योंकि तुमने मुझसे झूठ बोला था, I am sorry. तभी वो Arjun से कहती है बस बहुत हो गया, बंद करो। Aditya कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा रिग्रेट करोगे Arjun पर भरोसा कर कर। तभी वो कहता है कि तुम प्लीज़ Arjun मैच्योर बिहेव करो। Aditya ऐसा कहता है और वो कहता है कि मैं समझ नहीं पा रहा Arjun तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है। Kashvi Arjun से कहती है बस मेरे और Aditya के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना बंद करो और वैसे भी मैंने तुम्हें अपनी और Aditya की शादी में इनवाइट नहीं किया है। वो उसे वार्न करती है और कहती है मुझसे Aditya से तो दूर रहना। इधर अगले दिन का सीक्वेंस दिखाया जाएगा जहाँ पर महिमा Arjun से कहेगी कि क्या पहनने वाले हो तुम Arjun शादी में। तभी Arjun से चिल्लाते हुए वहाँ से चला जाता है। वो अपने आप से कहता है कि I am sure कि Aditya झूठ बोल रहा है और अनु भी झूठ बोल रही है। वो डिसाइड करता है अनु के घर जाने के। मीनवाइल Kashvi यहाँ पर नेकलेस दिखाती है दादी को जो Aditya ने उसे दिया है। दादी Kashvi से कहती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि तेरी शादी एकदम सही इंसान से हो रही है। बाद में Arjun अनु के घर पहुँचता है और पता चलता है कि वो अनु का घर है ही नहीं। सिक्योरिटी कहते हैं कि यहाँ पर तो कल कोई आया भी नहीं था और ये तो घर किसी एनआरआई का है जो यहाँ पर आज तक रहने आते ही नहीं हैं, साल में एक आध बार आते हैं। Arjun समझ जाता है कि Aditya बहुत स्मार्ट है। तभी वो कहता है कि मैं Aditya तुम्हें ज़रूर एक्सपोज करूँगा। Kashvi रेडी होती है जब राइट दादी यहाँ कौश-, Kashvi को कॉम्प्लीमेंट करती हैं, वो welcome करती हैं Aditya को फैमिली में। पंडित जी दादी से कहते हैं दुल्हन लाइए। जगदीश महिमा से पूछता है Arjun के बारे में। महिमा कहती है कि मुझे नहीं पता, वैसे भी Arjun तो इस शादी में इंटरेस्टेड है ही नहीं। रोमिला महिमा से कहती है I am glad Arjun यहाँ नहीं है। Arjun सोचता है कि I am sure Aditya ने ज़रूर निशा और वंश को अंदर घर में छुपा रखा होगा। वो चुपके से जाता है और देखता है कि निशा और वंश हैं कि नहीं। निशा यहाँ पर उससे कहती है प्लीज़ मुझे बचाओ और उसे मिल जाती है। तभी वो कहता है कि तुम्हारा हस्बैंड आज शादी कर रहा है, क्या तुम मेरी मदद करोगे शादी को रोकने में? वो कहती है ठीक है। तभी वो निशा और वंश को वहाँ से ले जाता है। दादी यहाँ Kashvi को शादी के मंडप में लाती हैं। Aditya Kashvi को कॉम्प्लीमेंट करता है और पंडित जी मंत्र पढ़ना शुरू करते हैं। तभी पंडित जी कहते हैं, अब उठिए और वरमाला का समय हो चुका है। Kashvi और Aditya खड़े होते हैं और एक दूसरे के गले में माला डालते हैं। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का अंत। देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि क्या Arjun निशा और वंश को लेकर टाइम पर वहां पहुंच पाएगा या नहीं। वेल, फिलहाल तो ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।